Unnao में अचलगंज थाना क्षेत्र के जामुका के पास बनी बजाज पेपर लिमिटेड फैक्ट्री में काम कर रहे मजदूर की मौत हो गई। मजदूर को प्राइवेट गाड़ी से उपचार के लिए फैक्ट्री के लोगों ने जिला अस्पताल में पहुंचाया, जहां डॉक्टरों ने उसको मृत घोषित कर दिया। वहीं फैक्ट्री मैनेजर ने परिजनों को घटना की जानकारी दी। आपको बता दें कि मजदूर की मौत की खबर सुनकर परिवार में कोहराम मच गया। वहीं परिवार और ग्रामीण फैक्ट्री के बाहर पहुंचकर हंगामा करने लगे। हंगामे की सूचना पर पहुंची पुलिस और एसडीएम ने मौके पर पहुंचकर ग्रामीण और परिवार वालों को समझाकर मुआवजा देने की बात कर हंगामे को शांत करा दिया। आपको बता दें कि एसडीएम सदर ने बताया कि संतोष कुमार फैक्ट्री में स्वीपर का काम कर रहे थे। उनकी मशीन में फंस जाने की वजह से मृत्यु हो गई, जिसके बाद परिवार के लोगों ने फैक्ट्री के बाहर पहुंचे और शव रखकर हंगामा करने लगे। इसकी सूचना पर स्थानीय पुलिस ने समझाने का प्रयास किया, लेकिन परिजन नहीं माने। मुआवजे की बात पर ग्रामीणों और परिजनों ने हंगामा बंद किया। वहीं मृतक की पत्नी को 4 लाख रुपए का मुआवजा नहीं बल्कि तीनों बच्चों के नाम 2-2 लाख रुपए का फिक्स डिपॉजिट कराया गया है और जब तक बच्चे 21 साल के नहीं हो जाते तब तक उन्हें 5,000 रुपए प्रति माह फैक्ट्री द्वारा अकाउंट में भेज दिए जाएंगे। वहीं 50,000 रुपए अंतिम संस्कार के लिए भी दिए गए हैं। Bureau report, IPN।